स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस youtube channel में। और आज हम बात करने वाले हैं ईएसआई की वैकेंसी, कर्मचारी राज्य बीमा आयोग के द्वारा जो जारी हुई एमटीएस की, यूडीसी की और स्टेनोग्राफर की वैकेंसी, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी हम लेके आए हैं। तो यहाँ पर हमने मुंबई जो शाखा है उसका हमने ये पीडीएफ खोला है और हर हर रीजन में निकली हुई वैकेंसी है। टोटल तीन हज़ार आठ सौ के आसपास कुछ वैकेंसी है, वो भी हम आपको बता देंगे कि किस जगह कितनी है। अभी हम नोटिफिकेशन को देख लेते हैं कि कितनी प्रकार की वैकेंसी किन किन पदों के लिए यहाँ पर क्या क्या शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है। तो यूडीसी, स्टेनो और एमटीएस के लिए ये जो है मुंबई रीजन की, महाराष्ट्र रीजन की हमने यहाँ पर पीडीएफ खोली हुई है। तो यहाँ पर जो डिवीज़न है आप देख सकते हैं कि एक सौ उनचालीस जनरल की है यूडीसी के लिए, एमटीएस में एक सौ तेरह पोस्ट हैं और स्टेनो में सात पोस्ट हैं। टोटल तीन सौ अठारह, दो सौ अट्ठावन और अठारह पोस्ट हैं। इसका जो क्वालिफिकेशन है, अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन की किसके लिए क्या मांगी गई है, तो आप ज़रा पहले वो देख लें कि इसमें पे लेवल क्या रहेगा। एमटीएस का पे लेवल वन रहेगा और यूडीसी स्टेनो का पे लेवल फोर रहेगा। यूडीसी के लिए आपको ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है और साथ ही साथ आपको केवल नॉलेज जो है कंप्यूटर का आना चाहिए, ठीक है। ऑफिस सूट एंड डाटाबेस लिखा है यहाँ पे, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। तो ये जो होती नॉर्मल चीज़ है। स्टेनो और एमटीएस के लिए बात करें तो स्टेनो में आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए, दस मिनट में आपको अस्सी वर्ड पर मिनट की स्पीड आनी चाहिए और डिस्क्रिप्शन जो डिस्क्रिप्शन है वो पचास मिनट में और इंग्लिश में और पैंसठ मिनट में हिंदी में करना आना चाहिए कंप्यूटर पर। एमटीएस की बात करें तो उसमें टेंथ पास मांगा गया है। अगर हम बात कर लें एज लिमिट की, तो एज लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्रूशियल पॉइंट देख लीजिए आप कि पंद्रह जनवरी, पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस को आप जो है यूडीसी और स्टेनो के लिए अठारह से सत्ताईस के बीच अगर हो रहे हैं तो आप एप्लीकेबल रहेंगे। साथ ही साथ आप इसमें ओबीसी के लिए तीन साल जोड़ लीजिए और एस टी एस सी वाले हैं तो पाँच साल जोड़ लीजिए, ठीक है। एज रिलेशन का नीचे लिखा हुआ है। और एमटीएस की बात करें तो उसमें भी अठारह से पच्चीस रहेगी एज लिमिट, अठारह से पच्चीस, और तीन साल और पाँच साल आप क्रमशः जोड़ लें। एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए यहाँ पे जो लिखा हुआ है। पी डब्ल्यू डी के लिए दस साल अगर जनरल का है तो, और ओबीसी में तो तेरह साल। और ईएसआई का एम्प्लॉय खुद है तो वो चालीस साल तक इसको फिल कर सकता है। इसके बाद बात करें इसमें इंपॉर्टेंट चीज़, इसका जो फॉर्म है उसमें ध्यान रखें आप कि इसमें ब्लैक थंब इंप्रेशन लगेगा, एक हैंड रिटन डिक्लेरेशन लगेगा और सिग्नेचर ब्लैक इंक से करना अनिवार्य है। साथ ही साथ आपको टेक्स्ट ये लिखना पड़ेगा कि आई ब्लैंक नेम करके और hereby declare for submitted, ये सब पूरा आपको लाइन लिखना पड़ेगा सिक्स नंबर पॉइंट में, फोर्थ नंबर पॉइंट में जो लिखा हुआ है वो। आगे हम देखें इसमें, आगे हम देख लें इसमें कि जो E S I dot N I C dot in की वेबसाइट है वहाँ पर आप अप्लाई पर जाकर इस फॉर्म को जो है फिलअप कर पाएंगे। फ़ीस की बात करें तो फ़ीस आपको ढाई सौ रुपये लगेगी S T S C और पी डब्ल्यू डी और फीमेल कैंडिडेट के लिए, पाँच सौ रुपये जो भी अदर कैटेगरी है उनके लिए, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें इसमें जो सिलेबस है वो किस तरीके का रहेगा, तो सिलेबस की इस बारे में चर्चा कर लेते हैं किस पोस्ट के लिए क्या सिलेबस रहेगा, ठीक है। और आपके जो एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो वो आपके आपको जो कॉल लेटर है उस पर गिवन रहेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है।
और यहाँ साथ ही साथ यहाँ तक उम्मीद रहेगी आपकी जो स्टेट है उसके स्टेट का आपको सेंटर मिल जाएगा, ठीक है। अगर हम यूडीसी की बात करें तो यूडीसी में जो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन रहेगा वो दो सौ क्वेश्चन रहेंगे दो सौ नंबर के, और आपको नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर रहेगी। सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर का रहेगा, एक घंटे का क्वेश्चन पेपर रहेगा जिसमें general awareness, reasoning, quantitative aptitude, English, ये सारी चीज़ें आएंगी। इसके बाद मेंस एग्जामिनेशन रहेगा और मेंस एग्जामिनेशन दो सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के रहेंगे, ये दो घंटे का रहेगा। इसमें भी वही सारे सब्जेक्ट रहेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको जो है लेकिन यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, ठीक है। आप प्रीलिम्स में एक अनुपात बीस, एक अनुपात दस के अनुपात में चुने जाएंगे, ठीक है। यानी कि एक बार मतलब कोई भी कैंडिडेट है वो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन को मेंस में, में जाने के लिए उसको दस गुना जो कैंडिडेट है वो है मांगे जाएंगे, आ, मांगे जाएंगे। जो भी आपका उस कैटेगरी है उस कैटेगरी का दस गुना लिए जाएंगे मेंस के लिए। मेंस एग्जामिनेशन के बाद पाँच गुना लिए जाएंगे। स्किल टेस्ट के लिए कंप्यूटर में स्किल टेस्ट होना है जो कि वर्ड पे बीस नंबर का रहेगा, एक्सेल का बीस नंबर का रहेगा, पावर पॉइंट का दस नंबर का रहेगा। ऐसा पच्चीस आधे घंटे में पचास नंबर का जो है आपको करना पड़ेगा। ये यूडीसी के लिए है सब चीज़ें। अब बात करें स्टेनोग्राफर के लिए, तो स्टेनोग्राफर का जो सिलेबस रहेगा वो इंग्लिश सौ क्वेश्चन सौ नंबर की रहेगी, सत्तर मिनट का ड्यूरेशन रहेगा। रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस पचास पचास नंबर की रहेगी। इसमें पैंतीस मिनट और पच्चीस मिनट का आपको जो है टाइम यहाँ पर अलग अलग सेपरेट करके दिया हुआ है, ठीक है। ठीक है, यहाँ पर सेपरेट पॉइंट आप नोट करें, सेपरेट करके यहाँ पर दिया हुआ है। इसके पहले वाले हमने देखा था कि यहाँ पर टाइम सेपरेटली यहाँ नहीं लिखा हुआ था, ठीक है, लेकिन स्टेनो में टाइम यहाँ पर सेपरेशन करके लिखा हुआ है। इसमें भी दस गुना अगले फेज़ के लिए बुलाए जाएंगे जो कि स्किल टेस्ट होता है उसके लिए, और वो पैंसठ सत्तर मिनट का है और नब्बे मिनट का रहेगा क्रमशः। आपको इंग्लिश और हिंदी में टाइम दिया जाएगा इतना, ठीक है। और sorry, due time duration P W D के लिए बोल दिया मैंने, बाकी आपको पचास मिनट और पैंसठ मिनट रहेगा नॉर्मली जितना होता है। अब हम बात करें मल्टीटास्किंग, जिसमें टेंथ पास मांगा गया है, जो ज़्यादातर कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करेंगे। इसमें एक घंटे का टाइमिंग रहेगा आपको, और इसमें आप जो है इसमें आपको टेंथ पास मांगा गया है जिसके लिए, तो इसमें एक घंटे में आपको करना रहेगा। क्वेश्चन नंबर ऑफ जो है वो दो सौ क्वेश्चन ही रहेंगे, दो सौ नंबर के रहेंगे, ठीक है। और इसमें भी प्रीलिम्स को के, के बाद आपको मेंस एग्जामिनेशन देना होगा, इसमें भी दस गुना लिए जाएंगे अगले वाले के लिए, और सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के रहेंगे। इसमें भी आपको English, aptitude, general awareness, reasoning, ये सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। मेंस में भी आपको दो सौ क्वेश्चन, दो सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के रहेंगे, ठीक है। दो सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के साथ हम आगे बढ़ते हैं। इसमें आ, आगे क्या लिखा हुआ है, तो इसमें भी आपको मेंस देना होगा। और इसके बाद जो बाकी सारी चीज़ें हैं वो इसमें इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, जितनी भी जानकारी है वो इम्पोर्टेंट हमने आपको बता दी। और इसमें आपको जो है इस आपका रिजल्ट इसकी वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। तो ये सब जानकारी आपको कैसे लगी ज़रूर बताएं, और अभी कोई भी इसमें आपको डाउट है तो वो कमेंट करके बताएं। Thanks for watching this video, thank you.